PFI ने NIA के छापों के विरोध में केरल में आज हड़ताल कर रही है। PFI ने सुबह से शाम 6 बजे तक छापेमारी के विरोध में हड़ताल कर रही है। PFI पर कार्रवाई अब तक की NIA की सबसे बड़ी कार्रवाई है। 15 राज्यों में NIA ने 93 जगहों पर छापेमारी की, जिसमें कुल अब तक 100 से ज्यादा लोगों को हिरासत में लिया गया। NIA के 300 कर्मचारी और अधिकारी इस कार्रवाई में शामिल थे। NIA ने कहा कि छापेमारी कुछ आपत्तिजनक दस्तावेजों के आधार पर दरअसल की जा रही है, जो एजेंसी को आतंकी फंडिंग की जांच के दौरान मिले।
देखिए, आज तक NIA ये कुछ भी सबूत देश के सामने नहीं रख पाई कि PFI कहाँ और किस जगह देशद्रोही में मुलव्वस है।
इधर बजरंग दल ने जम्मू में प्रदर्शन किया।
ब्रिटेन में मंदिर पर हुए हमले के विरोध में जम्मू में बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया और केंद्र से इस मामले में दखल
क्या आप मुद्रा लोन के लिए दर्जनों बैंक जाकर थक चुके हैं? आसानी से 10 लाख मुद्रा लोन कैसे प्राप्त करें सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।
देने की मांग की।
हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है, हमारे धार्मिक स्थलों के अंदर घुसकर तोड़फोड़ की जा रही है।
आतंकियों ने कश्मीर में सिनेमा घर में जाकर फिल्म देखने पर लोगों को अंजाम भुगतने की धमकी दी। इस धमकी भरे खत के बाद सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट हो गईं। जम्मू कश्मीर के राजौरी में एक गाड़ी खाई में गिर गई, जिसमें बैठे 10 लोग घायल हो गए। बाद में घायलों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया। बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली ने बताया कि अगले सीजन से आईपीएल अपने पुराने अंदाज में नजर आएगा, जिसमें टीमें अपने घरेलू मैदान पर मैच खेलती दिखेंगी।
PFI के खिलाफ NIA ने सबसे बड़ी कार्रवाई की और 10 से ज्यादा राज्यों में उसके ठिकानों पर छापे मारे। NIA ने यह रेड PFI पर लगे टेरर फंडिंग के आरोप में के मामले में की।
और ईडी के साथ मिलकर 10 से ज्यादा राज्यों में PFI के ठिकानों पर पहुंच गई। लेकिन यह एक्शन लेना उसके लिए आसान नहीं रहा, क्योंकि ज्यादातर राज्यों में उसे PFI कार्यकर्ताओं का विरोध झेलना पड़ा। केरल के कोझिकोड में तो रेड के दौरान NIA और ईडी गो बैक के नारे भी लगे। कुछ यही हाल कर्नाटक के मंगलुरु में भी रहा, जहां प्रदर्शन इस हद तक बढ़ गया कि पुलिस को PFI कार्यकर्ताओं को हिरासत में लेना पड़ा। लेकिन पुलिस की गाड़ी में डाले जाने के बाद भी इन लोगों ने नारे लगाने बंद नहीं किए। NIA ने ईडी के साथ मिलकर PFI के खिलाफ अब तक की यह सबसे बड़ी कार्रवाई की, जिसे ऑपरेशन मिडनाइट भी कहा जा रहा है,
क्योंकि देश के अलग अलग राज्यों में NIA ने रात में ही छापेमारी शुरू कर दी थी। खबर है कि इस पूरी कार्रवाई पर केंद्रीय गृह मंत्रालय की नजर थी और अलग से एक मॉनिटरिंग टीम बनाई गई थी।
जो अलग अलग राज्यों में हो रही छापेमारी पर नजर रख रही थी। सूत्र बता रहे हैं कि पिछले कई दिनों से सरकार को PFI के खिलाफ इनपुट मिल रहे थे और उन्हीं के आधार पर ही इस संगठन के खिलाफ पहली बार इतनी बड़ी कार्रवाई की गई और उत्तर से दक्षिण तक के राज्यों से 100 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया, जिनमें दिल्ली के शाहीन बाग से गिरफ्तार हुए PFI अध्यक्ष परवेज अहमद भी शामिल हैं।
NIA ने जिन राज्यों में छापे मारे उनमें केरल, बिहार, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, दिल्ली, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश जैसे राज्य शामिल हैं।
नवी मुंबई में छापेमारी हुई है। कुछ दस्तावेज यहाँ पर सील किए गए हैं और कुछ लोग हैं जिन्हें हिरासत में लेके NIA और ईडी की टीम ले जा रही है।
इस कार्रवाई के बाद गृह मंत्री अमित शाह ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, गृह सचिव और दूसरे अधिकारियों के साथ बैठक भी की। NEWS18 को कुछ एक्सक्लूसिव दस्तावेज भी मिले हैं जिनमें NIA की हैदराबाद कोर्ट में दाखिल की गई रिमांड एप्लीकेशन शामिल है। ये एप्लीकेशन PFI सदस्यों के खिलाफ दाखिल की गई थी।
जिससे पता चलता है कि NIA ने PFI के खिलाफ इतनी बड़ी कार्रवाई की तो क्यों की। NIA ने यह एप्लीकेशन 19 सितंबर को दाखिल की थी और सूत्र बता रहे हैं कि इसमें PFI सदस्यों के तेलंगाना और दक्षिण के राज्यों में खतरनाक इरादों का जिक्र किया गया है। पता चला है कि PFI सदस्य शेख सादुल्ला ने NIA को यह बताया था कि 14 साल दुबई में रहने के बाद उसने हैदराबाद और दक्षिण के राज्यों में किस तरह से PFI का जाल फैलाया और उसके सदस्यों को ट्रेनिंग दी। यही नहीं, खबर है कि उसने संगठन की कई बैठकें की जिनमें इस बात का खास ख्याल रखा जाता था कि कोई चीज रिकॉर्ड पर ना हो, इसलिए बहुत जरूरी बात ही कागज पर नोट होती थी, वो भी कोड में। पता चला है कि कुछ महीने पहले 200 PFI सदस्यों को कुंगफू और लीगल अवेयरनेस की ट्रेनिंग भी दी गई थी। यही नहीं, खबर है कि PFI की ट्रेनिंग का तरीका पेशेवर था और ट्रेनिंग लेने वाले शख्स को उसकी रैंक के हिसाब से ट्रेनिंग मिलती थी। सूत्र बता रहे हैं कि इस ट्रेनिंग में PFI सदस्यों को पत्थर मारने के तरीके भी सिखाए गए थे और बताया गया था कि कैसे पत्थर सीधे टारगेट के सर पर लगे। इसके अलावा सूत्र बता रहे हैं कि NIA को PFI के सदस्यों ने यह भी बताया था कि उसका मकसद एक समुदाय को दूसरे समुदाय के खिलाफ भड़काना था, जिसके लिए चाकू चलाने, पत्थर मारने और सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने की ट्रेनिंग दी गई थी।
और NIA का आरोप है कि इन्हीं खतरनाक हरकतों के जरिए PFI माहौल बिगाड़ने की प्लानिंग कर रहा था, जिसकी वजह से रातों रात देश के अलग अलग हिस्सों में PFI ठिकानों पर रेड पड़ी और दस्तावेज जब्त किए गए, क्योंकि NIA को शक है कि PFI terror funding के जरिए अपने कार्यकर्ताओं को तैयार कर रहा था और देश के अलग अलग हिस्सों में अपना नेक्सस फैला रहा था। वैसे ये बात अभी साबित होनी बाकी है, क्योंकि PFI इन आरोपों को गलत बता रहा है और इसी वजह से देश के अलग अलग हिस्सों में उसके कार्यकर्ता सड़कों पर।